तो आज हम लेकर के आए हैं बहुत ही मज़ेदार सी रेसिपी, जो कि आपका देखते ही मन तो करेगा बनाने का। और मैं इसीलिए ये रेसिपी लेकर के आई हूँ, बहुत आसान है बनाना। तो सबसे पहले हम उसकी कुछ तैयारी करेंगे। तो ये हमने लिया है बेसन। अब बेसन को हम भुनेंगे। आप यहाँ पे सत्तू का भी इस्तेमाल कर सकते हो, पर मैं आज बेसन का ही इस्तेमाल कर रही हूँ, यहाँ पे सत्तू नहीं ली हूँ। तो चलिए, मैंने गैस को जला लिया है। अब इसको हम लो फ्लेम पे भूनेंगे। ये है बेसन, और बेसन को हम लो फ्लेम पे पहले भून लेंगे। अच्छा सा इसमें सुनहरा कलर आ जाए तब तक हमें इसको भूनना है। तो तब तक अगर आप लोग मेरे चैनल पे नए हो तो सब्सक्राइब कीजिए, लाइक कीजिए और शेयर कीजिए। तो चलिए, ये हमारा तो देखिए भून करके हमने ले लिए है। इसका कलर देखिए चेंज हो चुका है, बदल गया है। अब ये हमारा अच्छी तरह से भून चुका है। तो चलिए अब इसको हम निकाल करके थोड़ी सी ठंडा करेंगे और ठंडा होने के बाद इसमें हम क्या ऐड करना है उसको बताएंगे। तो चलिए इसको हमने निकाल करके ले लिया है। ये हमारा ठंडा भी हो चुका है। अब चलिए इसमें हम कुछ मसाले ऐड करते हैं। तो मसाले में हमें धनिया पाउडर ये सब नहीं ऐड करना है। ये हमने लिया है कलौंजी और ये अजवाइन, ये दो चीज़ हमने लिया है। अब इसमें हम ऐड कर देंगे। इससे इसमें स्वाद बहुत अच्छा आता है, इसके लिए ये आप ज़रूर डालें। और ये हमने लिया है मिर्ची, जो भरने वाली मिर्ची आती है ना, उसका ये मसाला है। तो अगर वो नहीं रहता है तो आप नींबू यहाँ ऐड कर सकते हो और यहाँ पे आमचूर पाउडर भी ऐड कर सकते हो। और ये हमने डाल दिया हरी धनिया। और यहाँ आप पचफोरन भी डाल सकते हो अगर आपके पास भरने वाली मिर्ची नहीं है तो। तो ये मैं कांदा ली हूँ, इसको भी मैंने बड़े साइज़ का लेकर के काटा था और इसको बारीक कटिंग करके ही डालना है, तो इसको डाल दिया। अब ये हमने लहसुन और मिर्ची ये दोनों हमने कूट करके लिया है, खड़ा नहीं डाला है क्योंकि मुंह में आ जाता है तो खाने में स्वाद नहीं आता है, तो इसके लिए इसको कूट कर ही डालना चाहिए, तो इससे बहुत अच्छा स्वाद आता है। तो ये हमने इसमें डाल दिया है। अब चलिए इसमें हम नमक डाल देते हैं। नमक हमें हिसाब से डालना है क्योंकि हमने जो अचार डाला हुआ है उसमें भी नमक रहता है, इसके लिए हमें उसके हिसाब से इसमें नमक डालना है। तो ये हमारा नमक डाल के हो चुका है। दूसरी बात ये है कि यहाँ पे आपको राई का तेल ही यूज करना चाहिए। ये देखिए, इससे इसमें और भी स्वाद आता है। तो हम यहाँ राई का तेल डाल दिए हैं दो से तीन चम्मच के बराबर। अगर आपको कम लगे तो आगे और भी बढ़ा सकते हो। तो इसको सबसे पहले हम करेंगे मिक्स और मिक्स करके देखेंगे कि इसका अच्छे से हमारा बना है कि नहीं। तो इसको हम चेक कैसे करेंगे, इसको हम मुट्ठी बांधेंगे।
तो मुट्ठी बांधने पे ये पता चल जाएगा कि हमारा ये तेल इसमें कम है कि ज़्यादा है। देखिए ऐसे बन जाता है तो समझिए बहुत अच्छा है। तो अब ये हमारा तो तैयार हो चुका है। अब चलिए दूसरी तैयारी करते हैं। तो दूसरी तैयारी के लिए ये हमने ले लिया है बड़ी वाली थाल और उसमें हम लेंगे गेहूं का आटा। तो गेहूं का आटा आप अपने हिसाब से ले लीजिए। मैं यहाँ दो से तीन कप का यूज करने वाली हूँ गेहूं का आटा। तो मेरा दो कप हो गया, ये तीसरा कप हो गया। तो हमने ये गेहूं का आटा ले लिया। अब चलिए इसमें हम थोड़ा सा डालेंगे नमक। इसमें भी हमें नमक हिसाब से डालना है, हल्का ही डालना है, ज़्यादा नहीं डालना है क्योंकि हमने उसमें भी नमक डाला है। तो ये नमक डाल दिया। अब इसमें हम डालेंगे थोड़ी सी अजवाइन। तो इसको क्रश करके डालिए ताकि टेस्ट अच्छा आए। तो ये हमने डाल दिया। अब यहाँ पे हम दो चीज़ डाल दिए। अब यहाँ हमें डालना है घी। तो घी आप अपने हिसाब से डाल लीजिएगा क्योंकि मेरे घर में कुछ लोगों को घी पसंद है, कुछ लोगों को नहीं पसंद है। इसके लिए मैं इसमें ज़्यादा नहीं डाल रही हूँ, दो से तीन चम्मच के बराबर ही इसमें घी डाल रही हूँ और इसको हम मिक्स कर लेंगे। अगर आपको पसंद है तो और डाल सकते हो, कोई दिक्कत नहीं होगी। तो ये देखिए इसको अब हम अच्छी तरह से पहले मसल के मिक्स कर लेंगे। और मिक्स करके मैंने इसलिए कम डाला है कि पता न चले इसमें घी का। तो ये हमारा मिक्स करके हो गया। अब चलिए इसका हम आटा गूंथ लेंगे। आटा हमें यहाँ पे कड़क गूंदना है, ज़्यादा हमें नरम रोटी के जैसे नहीं करना है। तो चलिए हम आटा को गूंथ करके ले ले रहे हैं कड़क सा। तो आप देख सकते हो ये हमारा आटा गूंद लिया है, कड़क है, ज़्यादा नरम हमने नहीं किया है। अब इसकी हम लोइयाँ बना लेंगे, जैसे हम रोटी की लोई बनाते हैं वैसे ही। तो आपकी बड़ी छोटी जैसी आपको बनानी है उतनी साइज़ की आप बना लो। और ऐसे उसको हमें लोई बनाना है, बीच में हमें खड्डा रखना है और ऐसे बनाना है। तो ये देखिए मैं कैसे गोल गोल करके, आप अपने हिसाब से जैसे बनाते हो वैसे बना सकते हो। तो ये देखिए अब ये हमारी तैयार हो चुकी है। अब हम इसमें अपना भरेंगे जो बेसन का बनाया है स्टफिंग। ये देखिए अब इसको हम भर के ले लेंगे। तो यहाँ पे मैंने दो चम्मच डाला है, अगर कम ज़्यादा रहे तो उसको आप निकाल भी सकते हो। और पहले ऐसे सेट कर लेना है। ये देखिए हाथों से दबा करके पहले हम सेट कर लेंगे और सेट करके फिर इसको हम अपना पैक करेंगे। आपको जैसे जमता है पैक करने का आप वैसे पैक कर सकते हो। तो मुझे ऐसे ही आसान लगता है तो मैं ऐसे ही पैक करती हूँ। ये देखिए ये देखिए अब ये हमारा पैक हो चुका है। ये देखिए अब ये सेट हो गया हमारा। तो ये हमारी बन गई है बट्टी। तो जी हाँ, आज हम बना रहे हैं बाटी चोखा। तो हमारी ये बट्टी बनके तैयार हो चुकी। अब ऐसे ही हम और बना कर के ले लेंगे। तो ये देखिए मैंने इतनी सारी बना कर के ले ली है। और आप चाहो तो हल्का आटा भी लगा सकते हो, पर मैं यहाँ आटा नहीं लगा रही हूँ। आटा से क्या होगा कि थोड़ा इसमें जलेगा हमारा कुकर, इसके लिए हम मैं आटा नहीं लगाऊंगी। अब चलिए इसकी सिकाई करते हैं हम। तो ये हमने कुकर रख दिया है। अब इसमें डालेंगे हम तेल। तो तेल यहाँ पे हमें इतना डालना है कि पूरा हमें इसमें बस फैलाना है, उतने तक ही डालना है। तो ये देखिए मैं इसमें पहले तेल को लगाऊंगी। अगर जितना ज़्यादा रहेगा तेल उसको मैं निकाल करके ले लूँगी। तो देखिए मेरा तेल इसमें ज़्यादा हो गया था, तो मैं इसको निकाल करके बाकी का तेल ले ली हूँ और ये मैं अच्छे से इस पर सारा सेट कर दूँगी तेल को। तो ये हो गया हमारा। अब इसमें हम अपना जो बट्टी बना हुआ है इसमें ये देखिए डाल के ले लूँगी। अब ऐसे हमें जितना इसमें आएगा उतना हम इसमें रख देंगे पकने के लिए। ये देखिए ये बिल्कुल भी चिपकेगा नहीं, ऐसे ही आप जितना आता है कुकर में उतना आप ले लो। और इसको हमें अब लगाना है ढक्कन। तो ढक्कन पे हमें ना सीटी ना रबड़ ये कुछ भी नहीं रहना चाहिए और इसको हम बंद कर देंगे। अब ऐसे ही तीन से चार मिनट तक छोड़ देंगे। तब तक हम अपना चोखा बना लेते हैं। चोखा यानी भरता आप बनाते हो तो वो ये तो इसमें ज़रूरी है, तो हम इसको भून कर बना रहे हैं। तो ये टमाटर और बैंगन जो है इस पर मैं तेल लगाई हूँ। तेल लगाकर इसके भूनो तो ये जल्दी जलता नहीं है, बहुत अच्छे से पक जाता है। तो मैंने देखिए ऊपर ऊपर तेल लगा हुआ है, ऐसे ही इसको हम भून करके ले लेंगे और इसके बाद इसका जो जला हुआ छिलका रहेगा उसको हम उतार लेंगे। अगर यही हम उबाल के बनाते तो अच्छा नहीं बनता है, तो इसके लिए मैं इसको गैस पे ही भून ली हूँ। ये देखिए छिलका भी निकाल दी हूँ इन सब का। और ये बटाटे मैंने उबाल करके लिया है, इसको भूनी नहीं हूँ क्योंकि इसको भूनती हूँ तो बहुत टाइम लग जाता है। तो अब इसको अच्छी तरह से हम मिक्स कर लेंगे। अगर आपके पास मैशर है तो उससे कर सकते हो, पर मैं हाथ से ही मिक्स कर लेती हूँ। तो ये देखिए हमारा मिक्स करके हो चुका है। अब इसमें हम डालेंगे चटनी। तो चटनी आप पीस कर के भी यूज कर सकते हो, पर मुझे इसी का स्वाद बहुत अच्छा लगता है, इसके लिए मैं कूट करके ही डालती हूँ इसमें। तो ये मैं लहसुन और मिर्ची, बाकी आधा बचाया था मैंने, तो उसको इसमें ऐड कर दिया। अब इसमें हम डालेंगे अदरक। तो ये मैंने अदरक को कद्दूकस करके लिया है बारीक वाले से, ताकि ये पता न चले, बस स्वाद आए पर पता न चले कि हाँ इसमें अदरक भी है। और ये नमक, स्वाद के अनुसार नमक हमने डाल दिया। तो ये हो गया। अब हम इसमें डालेंगे थोड़ी सी हरी धनिया। ये हो गया। चलिए अब ये हम कांदा कटिंग करके लिए हैं, इसको डाल देंगे। मैंने यहाँ पे दो कांदा कटिंग करके लिया है। अब ये सारी चीज़ें हमने डाल दी। अब इसको करेंगे हम मिक्स। और अब इसमें भी हम डालेंगे थोड़ा सा राई का तेल, क्योंकि यहाँ भी राई का तेल ही ज़रूरी है, बाकी कोई भी तेल नहीं। इससे इसमें बहुत अच्छा स्वाद आता है। तो यहाँ मैंने तीन चम्मच राई का तेल डाल के लिया है। अब इसको हम अच्छी तरह से मिक्स कर देंगे तो ये हमारा बन जाएगा भरता। तो ये हो गया। चलिए हमारा ये भरता तो हो गया है तैयार। अब इसको अच्छी तरह से मिक्स करके साइड करेंगे। तो आप लोग देख सकते हो तैयार हो गया। चलिए अब इसको भी तैयारी ख़त्म हो गई। अब हम चेक करते हैं अपनी बट्टी। तो अब इसको हम खोल के चेक कर लेते हैं। ये देखिए थोड़ा सा इसका कलर चेंज हो गया है और अब इसको हम पलट के ले लेंगे। आपके पास चम्मच हो या किसी भी चीज़ से इसको थोड़ा-थोड़ा पलट लीजिए। तो ये देखिए इसका कलर ऐसा हुआ है। एकदम हमको गैस लो फ्लेम पे रखना है, बिल्कुल भी हाई नहीं करना है, नहीं तो हमारा क्या होगा कि ये बट्टी जल्दी से जलने लगेगी। तो इसके लिए हमें इसको लो फ्लेम पे पकाना है। अब ये मत सोचिएगा कि आप लोग अगर ऐसे लो फ्लेम पे पकाओगे तो बहुत टाइम लगेगा, ऐसा कुछ भी नहीं है, क्योंकि हम इसमें कुकर का ढक्कन लगाते हैं ना तो ये बहुत जल्दी होता है, टाइम नहीं लगता है। इसकी भाप अंदर पूरी खिल के अच्छे से इसको पका देती है। तो चलिए फिर से हम बंद कर देते हैं और फिर से इसको हम कुछ देर बाद पलट करके ले लेंगे। तो ये देखिए मैंने दो बार इसको पलट के लिया था। ये देखिए इसका कलर चेंज हो गया है। अब इसको हम फिर से चेक करते हैं कि नीचे का साइड, ये देखिए अब ये हमारी बट्टी जो है फटने लगी है। अगर ये फटने लगती है तो समझ जाइए कि हमारी बट्टी अब पक चुकी है। तो इसे मुझे अभी थोड़ी और पकानी है। और ये देखिए, ये देखिए सारी की सारी मेरी बट्टी अब पकने वाली है, ज़्यादा टाइम अब नहीं लगेगा, आधा से ज़्यादा पक चुकी है। ये देखिए आपको दिखाती हूँ, देखिए ये कैसे इसमें दरार होती जा रही है। तो इससे ही हमें समझ में आ जाता है कि हमारी बट्टी पक चुकी है। अब हम ऐसे ही हिला के इसको ऐसे इसमें ढक्कन लगा देंगे तो हमारा क्या है कि सब साइड से अच्छी तरह से पक जाएगी। तो चलिए इसको हम फिर से लगा देंगे ढक्कन और इसको पकाएंगे। तो ये देखिए हमारा ये पक चुका है।
चारों तरफ से हमने इसको अच्छे से घुमा घुमा पकाया और मेरी सारी बट्टी देखिए फट चुकी है। ये देखिए अभी गर्म है, मैं इसी में चेक कर रही हूँ। ये देखिए गर्म ही है। तो ऐसे ही मेरा ये हो चुका है। अब हमें इसमें तेल भी नहीं लगाना होगा। जो हमने एक बार तेल लगाया है ना कुकर में, अब इसमें अब जितना भी बट्टी है उतना सेक लीजिए। अब हमें इसमें तेल लगाने की ज़रूरत नहीं है। तो चलिए इसको निकाल करके हम
अब थाली में ले लेते हैं कि हमारी बाटी चोखा बनी कैसी है। तो आप लोग देख सकते हो ये हमारी बाटी चोखा बनके रेडी हो चुका है। तो अब आप यहाँ पे चेक कर सकते हो कि ये देखिए पका है कि नहीं है। तो सारे इसमें दरारें आ चुकी हैं। तो ये हमारा हो चुका है, अभी भी गर्म है और इसको गर्म ही सर्व करना चाहिए। तो चलिए अब इसमें हम घी लगा देंगे। अगर जिसको घी पसंद है तो उसको घी लगा कर दीजिए, अगर किसी को घी नहीं पसंद है तो आप यहाँ पे घी नहीं लगाओगे तो भी अच्छी लगेगी। तो चलिए इसमें मैं घी लगा के एक ही में लगाऊंगी, पहले सबसे पूछूंगी किसको पसंद है किसको नहीं पसंद है, तो ही फिर और लगाऊंगी। तो चलिए ये हमारी रेसिपी तो तैयार हो चुकी है। आप लोग को कैसी लगी? अगर आप लोग नए हो तो सब्सक्राइब कीजिए, लाइक कीजिए और ऐसी वीडियो मैं आप लोगों के लिए रेगुलर लाती रहूँगी। और कमेंट में आप लोग ज़रूर बताया कीजिए कि हमारी रेसिपी आप लोग को कैसी लगती है। तो पूरी वीडियो देखने के लिए आप लोग का बहुत बहुत धन्यवाद।